नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो आज हम पेपर करने वाले हैं आपके Bsc 5th semester के, Bsc 5th semester के आपके जूलॉजी का जो पेपर सेकंड है, ठीक है, जूलॉजी का पेपर सेकंड आप सभी को पता है, जूलॉजी का पेपर सेकंड आपका diversity of chordate and comparative anatomy है, जो कि आपका पूरी तरीके से मैंने कंप्लीट करा दिया है, ठीक है। इसमें एक भी चीज़ ऐसी नहीं है जो मैंने छोड़ी हो, ठीक है। अगर कुछ छूटा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसे भी कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। लेकिन मैंने जहाँ तक कोशिश की है कि इसका पूरा सिलेबस मैंने आपको कंप्लीट कराया है, Hindi as well as English दोनों कंबाइन करके, ठीक है। तो जिन भी बच्चों ने, जिनके एग्जाम्स अभी हैं 10 से 15 दिन हैं, तो वो वीडियोस देखकर उसको कवर कर सकते हैं। नोट्स भी मोस्टली जो प्रीवियस नोट हैं उनके नोट्स भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। या कोई आपको कोई प्रॉब्लम होती है, किसी चीज़ में आपको दिक्कत होती है, तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम पे या Instagram चैनल पे, दोनों जगह पे कहीं पे भी जहाँ पे भी आप कंफर्टेबल हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पहले मैंने आपको डिस्कस किया था, अ, Bsc 5th semester के ही फर्स्ट पेपर जो डाइवर्सिटी ऑफ नॉन कॉर्डेट है, इसमें हम diversity of chordate second paper करेंगे। और जिस तरीके से ये पेपर आपके लिए हेल्पफुल है उसी तरीके से आप अपना पेपर एक बस काम करेंगे, मुझे और कुछ नहीं चाहिए आपसे, कि आप अपना पेपर मुझे टेलीग्राम पे ज़रूर सेंड करेंगे, ठीक है, ताकि जो अपकमिंग एग्जाम्स होंगे आपके नेक्स्ट जो जूनियर्स हों उन, उनको उस चीज़ से बहुत हेल्प मिल सके, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो डिस्टेंस लर्निंग से पढ़ाई करते हैं, मतलब वो कहीं नाम लिखा लेते हैं और केवल एग्जाम देने आते हैं, तो उनके लिए एकमात्र रहता है या तो वो बुक से पढ़ें या किसी टीचर्स की वीडियोज़ मिल जाए जो सिंप्लीफाई करके उनको पढ़ा दे। तो हम लोग क्या करते हैं, आपके बुक्स तो आपके पास पूरी हैं, ठीक है, हम बस उसे सिंप्लीफाई कर देते हैं, ठीक है, ईजी बना देते हैं आपके लिए, ठीक है, क्योंकि हर चीज़ पढ़ना तो उतना, अ, वो होता नहीं कि आप सारी चीज़ें पढ़ लें, इसीलिए टीचर्स होते हैं, ठीक है। तो आप सब टेलीग्राम पे ज़रूर भेजेंगे इसको और मुझे आशा है कि आप भेजेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पेपर का नाम है diversity of chordate and comparative anatomy, ठीक है। कॉर्डेट्स की डाइवर्सिटी और comparative एनाटॉमी हमें पढ़नी है एनिमल्स के बीच की, ठीक है, बेसिकली वर्टिब्रेट्स की। पहला स-, इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन है कि सा-, सारे क्वेश्चन आपको इंस्ट्रक्शन के हिसाब से करने हैं। सेक्शन ए की बात की जाए तो इसमें सारे अट-, क्वेश्चन अटेम्प्ट करने जरूरी हैं, ठीक है, आपको इसमें से सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ही करने हैं। जिसमें से पहला ही क्वेश्चन आपसे पूछा गया सिस्टमेटिक पोजीशन ऑफ बैलेनोग्लॉसस। तो हमेशा मैं अपने नोट्स में आपको इस तरीके का एक बॉक्स बनाती हूँ जिसमें आपको फाइलम का नाम, ठीक है, उसके बाद से आपकी क्लास क्या है, फैमिली क्या है, जीनस क्या है, स्पीसीज बताती हूँ। तो इसी को कहते हैं सिस्टमेटिक पोजीशन। और आपसे बस और बस बेलेनोग्लॉसस का सिस्टमिक पोजीशन, सिस्टमेटिक पोजीशन पूछा गया है, ठीक है। तो आपको बेलेनोग्लॉसस का सिस्टमेटिक पोजीशन मैंने पढ़ाया है तो आप उसको कर सकते हैं, ठीक है। अगर आगे बढ़ा जाए तो इस क्वेश्चन में सेकंड पूछा गया है आपसे इंसुलिन हार्मोन के बारे में, ठीक है। आप सभी को पता है कि हार्मोन्स हमारी बॉडी में एंडोक्राइन सिस्टम पाया जाता है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स, ग्लैंड्स पाए जाते हैं। जो हार्मोन है आपका वो हमारे पैनक्रियाज से सिक्रीट होने वाला एक हार्मोन है, ठीक है, पैनक्रियाज से सिक्रीट होने वाला एक हार्मोन है, ठीक है, जो कैसा होता है, आपके जो ग्लूकोज, ग्लूकागॉन, ग्लूकागॉन और इंसुलिन एक दूसरे के क्या करते हैं, अपोजिट में क्या करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे बीटा सेल से सिक्रीट होने वाला बीटा सेल, islet of Langerhans पाई जाती हैं, उसमें बीटा सेल्स पाए जाते हैं, वहाँ से सिक्रीट होने वाला हार्मोन है, ठीक है। हमारा जो पेनक्रियाज है कंपोजिट ग्लैंड की तरह या मिक्स ग्लैंड की तरह काम करता है, इसमें एंडोक्राइन एक्सोक्राइन पार्ट दोनों होता है। तो जो इसका एंडोक्राइन पार्ट है जिसमें बीटा इसलेट ऑफ लैंगरहैंस कहते हैं उसे, या आइलेट ऑफ लैंगरहैंस, उसमें पाई जाती हैं बीटा सेल्स जो इंसुलिन सिक्रीट करती हैं। और इंसुलिन क्या करता है, जब ग्लूकागॉन ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ा देता है उसको घटाने का काम करता है। कैसा है, हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन है, ठीक है। फिर अगर बात की जाए, मैंने थोड़ा सा आपको बता दिया, अगर जिन लोगों ने नहीं पढ़ा तो उसे पढ़ लेंगे, ठीक है। फिर थर्ड क्वेश्चन पूछा गया ह्यूमरस बोन इन मैमल। मैमल की ह्यूमरस, ह्यूमरस रेडियस अल्ना आप सभी जानते हैं, ठीक है। ह्यूमरस रेडियस अल्ना आपके हैंड में, हैंड वाले फोर लिम्ब जो होता है आपका, ठीक है, फोर लिम्ब के बोन से ह्यूमरस रेडियस अल्ना पाया जाता है, ठीक है, कार्पस मेटाकार्पस, ठीक है। और वहीं पे अगर बात कीजिए तो पैर के भी आपके बोन्स होते हैं। तो इसमें ह्यूमरस बोन जो मैमल्स का है उसके बारे में आपको बताना है। तो अगर आपने comparative एनाटॉमी वाला पार्ट मेरा पढ़ा जो मैंने आपको बताया, तो आप इसको बहुत अच्छे से कर ले जाएंगे, क्योंकि वहाँ मैंने आपको एक एक एनिमल का डिटेल में पढ़ाया है। बेसिकली हमने फिश, एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड और मैमल के एक एक एनिमल्स को उठाया है और उनको कंपेरेटिवली पढ़ा है, ठीक। फिर अगर बात की जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया जनरल कैरेक्टर ऑफ फिश। तो फिश का आपको जनरल कैरेक्टर बताना है। तो बेसिकली इसमें आपको पीसीज जो है, पीसीज का आपको क्लास पीसीज का आपको पूरा जनरल कैरेक्टर बताना है कि वो वाटर में पाए जाते हैं, उनके पास क्या पाई जाती हैं, फिन्स पाई जाती हैं, गिल्स पाई जाती हैं उनके, अ, स्विम करने के लिए, ठीक है। और जो ऑस्टेक्थिस फिश हैं उनमें एयर ब्लैडर्स पाए जाते हैं उनके, आ, कवरिंग के लिए, ऑपरकुलम की कवरिंग के लिए। कार्टिलेजिनस फिशेज में ऐसा नहीं होता है। बहुत सारे कैरेक्टर आप फिश को लिख, फिश का लिख सकते हैं, ठीक है। फिर से आपसे पूछा है यहाँ पे देखिए बेलेनोग्लॉसस का सिर्फ सिस्टमेटिक पोजीशन पूछा था, सेम क्वेश्चन आपसे फिर से बेलेनोग्लॉसस से पूछा है, लेकिन इस बार उसका हैबिट एंड हैबिटेट पूछा है। तो मैंने आपको पढ़ाया है कि बेलेनोग्लॉसस क्या होते हैं, दे आर एक्सक्लूसिवली मरीन, ये मरीन होते हैं, ठीक है। कहाँ पाए जाते हैं, वाटर में पाए जाते हैं, सॉरी मरीन सी वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है, उसके बारे में। फिर एम्फीऑक्सस का ओरल हुड, ये तो सबसे पेट क्वेश्चन है जो एग्जामिनर पूछता ही पूछता है। तो एम्फीऑक्सस का जो है आपके एम्फीऑक्सस में पाया जाता है आपके ओरल हुड, ठीक है, व्हील ऑर्गन भी इसको कहते हैं। ओरल हुड के बारे में आपको बताना है, एक्सप्लेन करना, डायग्राम इसका मस्ट होता है। फिर आपको name of cranial nerves in mammal, तो मैमल के क्रेनियल नर्व्स के बारे में मैंने आपको बताया है, 12 पेयर ऑफ क्रेनियल नर्व्स पाई जाती हैं, पूरा नाम भी मैंने बताया comparative एनाटॉमी में। अगर आपने वीडियो नहीं देखा अगेन मैं कहूँगी जाकर आप देख लीजिए, वहाँ से आपका पूरा पेपर सॉल्व हो जाएगा, ठीक।
तो यहाँ पे आपको ये बताना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आर्कियोप्टेरिक्स के बारे में, ठीक है। आर्कियोप्टेरिक्स, तो आर्कियोप्टेरिक्स क्या होता है? आपके बर्ड्स और रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स और बर्ड के बीच का, रेप्टाइल एंड बर्ड के बीच का क्या होता है? कनेक्टिव लिंक होता है, ठीक है। आर्कियोप्टेरिक्स, इसमें रेप्टाइल्स के भी कैरेक्टर और बर्ड्स के भी कैरेक्टर्स पाए जाते हैं, ये भी मैंने आपको बत-, पढ़ाया हुआ है। टाइगर, टाइगर के बारे में तो आप लिख सकते हैं, टाइगर एंड बैट दोनों एक तरीके के मैमल हैं, इन दोनों के आपके कैरेक्टर बताने हैं। टाइगर के बारे में आपको कैरेक्टर बताना है और बैट के बारे में आपको कुछ कैरेक्टर्स बताने हैं, ठीक है। तो ये आप जनरल नॉलेज से भी, अपने जीके से भी क्वेश्चन को कर सकते थे। सेक्शन बी की बात की जाए तो सेक्शन बी में आपको आ, फोर क्वेश्चन आंसर करने हैं, ठीक है, और 200 वर्ड्स में, ठीक है। यहाँ पे वर्ड की लिमिटेशंस है, ठीक है। तो 200 वर्ड में आपको कितने करने हैं, 400 क्वेश्चंस करने हैं। ऊपर वाला 50, उम, वर्ड्स में करना था, तो यहाँ क्वेश्चन में आपको वर्ड्स की लिमिटेशन दे रखी है। अगर इस पेपर की बात की जाए तो ये पेपर मुझे सही लगा क्योंकि इसमें क्या है ना कि आपको म-, मतलब कई सारी चीज़ों को कंबाइन करके छोटे-छोटे पार्ट में दिया गया है, तो करने में आसानी रहती है। बाकी पेपर जहाँ 15 नंबर्स के होते हैं वहाँ पे नंबर कम मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि 15 नंबर में टीचर गलतियाँ ज़्यादा ढूँढने लगता है, ठीक है। बात की जाए यहाँ पे describe the general character of birds. Birds का आपको जनरल कैरेक्टर बताना है कि बर्ड्स में क्या-क्या जनरल कैरेक्टर्स होते हैं। न्यूमेटिक बोन्स का पाया जाना, स्ट्रीमलाइंड उनकी बॉडी होती है, उनके विंग्स पाए जाते हैं, उनके जो फोर लिम्स होते हैं मॉडिफाइड होते हैं विंग्स में, उनके हैंड लिम्ब पे भी पूरा बॉडी होता है, उनमें डाइजेस्टिव सिस्टम में एडिशनल चैम्बर पाए जाते हैं जिसमें आपका क्रॉप एंड गिजर्ड पाया जाता है, उनमें बीक्स पाई जाती है, बीक में उनके टीथ नहीं होता है, वो फूड को सेलो कर लेते हैं, उनके गिजर्ड में जाके उसकी ग्राइंडिंग होती है। तो बहुत सारी कैरेक्टर यहाँ तो बैठे बैठे मैंने आपको पाँच छः बता दिए, इसी तरीके से आप कई सारे कैरेक्टर्स उसके लिख सकते हैं, ठीक। थर्ड है write common and zoological name of six poisonous snake. Six poisonous snake का नाम आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर सिक्स पॉइजनस स्नेक, उसमें भी पॉइजनस, ठीक है, जूलॉजिकल नेम उनका लिखना है आपको, ठीक। जैसे, अ, वाइपर का पिट वाइपर उसको कहते हैं, वाइपेरा रसेली कहते हैं, ठीक है। ऐसे ही कई सारे, अ, आपके कोबरा का नाम क्या होता है, सब कुछ आपको क्या लिखना पड़ेगा। इसमें से भी आपको पॉइजनस स्नेक का नाम, पॉइजनस नॉन पॉइजनस स्नेक मैंने पढ़ाया है, तो वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। नियोटेनी एंड पीडोजेनेसिस जो कि आपके एम्फीबिया का कैरेक्टर है, इसके बारे में आपको लिखना है। नियोटेनी क्या होती है कि larval character, retention of larval character, adult में भी लार्वा का कैरेक्टर का पाया जाना, दैट इज नियोटेनी। Uh, फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया what is integument and its function in chordates. Again मैंने इसको पढ़ाया, इंटेगुमेंट सिस्टम क्या होता है जिसमें आपकी स्किन्स वगैरह आती हैं, वो इंटेगुमेंट सिस्टम का ही पार्ट है, उसका फंक्शन क्या है कॉर्डेट में, इसको भी। सिक्स क्वेश्चन पूछा गया give a comparative account of the pectoral girdle and bird and mammal studied by you. तो ये भी मैंने आपको पढ़ाया है कि मैमल्स और बर्ड में पेक्टोरल गर्डल, ठीक है, जो कि हमारे अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम का पार्ट होता है, जिसमें आपका पेल्विक गर्डल, पेक्टोरल गर्डल आता है। तो पेक्टोरल गर्डल में बेसिकली आपके क्या होते हैं, फोर लिम्ब आते हैं, ठीक है। ये ऊपर वाला रीजन आता है, फोर लिम्ब हाइंड लिम्ब ये आपके पेक्टोरल गर्डल में आएंगे, पेल्विस गर्डल में आपको पेल्विक वाला एरिया आता है, ठीक है। तो इसका comparative बताना है आपको बर्ड और मैमल का। बेसिक हमने तो पांच, चारों, पांचों का किया, fish, amphibian, reptile, bird and mammal, लेकिन आपको सिर्फ बर्ड और मैमल का बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, write short note on the urinogenital organ of the male bird और male mammal with suitable diagram, ठीक है। तो आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन दे दिया गया है कि यूरिनोजेनाइटल सिस्टम आप सबको पता है, जहाँ ऐसे एनिमल्स जिनमें यूरिन का सिक्रीशन और जिनका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सेम हो तो ऐसे उनको क्या कहते हैं, यूरिनोजेनाइटल सिस्टम कहते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है मेल बर्ड्स का या फिर मेल मैमल का आपको यूरिनोजेनाइटल सिस्टम बताना है। एट्थ क्वेश्चन में पूछा गया है write the general characters of Aves, birds का general character and mammals with example. तो यहाँ पे आपको बर्ड और मैमल का जनरल कैरेक्टर बताना है एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। आगे क्वेश्चन आपका सेक्शन सी दिया है। सेक्शन सी में बोला है कि केवल दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, यहाँ अटेम्प्ट रहेगा पीटी, दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं 500 वर्ड्स में, यहाँ पे इसका लिमिटेशन है। टेन पॉइंट फाइव नंबर का ये क्वेश्चन है, तो 500 वर्ड्स तो लिखना पड़ेगा, दो क्वेश्चन आपको करने हैं। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है describe the general characters of class Urochordata, having Herdmania जिसका एग्जाम्पल है। Give classification up to order with suitable exam, ये भी मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में कराया है। तो आपको हर्डमानिया के मतलब जनरल कॉर्डेटा, सॉरी सॉरी पहले जनरल कैरेक्टर बताना आपको यूरोकॉर्डेटा का, ठीक है, उसका क्लासिफिकेशन बताता है, बताना है एग्जाम्पल के साथ ऑर्डर तक, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन पूछा गया है एलिमेंट्री कैनाल आपको डिस्क्राइब करना है और फीडिंग मैकेनिज्म हर्डमानिया का, तो ये भी मैंने आपको बताया है एलिमेंट्री कैनाल और फीडिंग मैकेनिज्म ऑफ हर्डमानिया के बारे में भी, या इसकी जगह पे आप डेंटिशन इन मैमल कर सकते हैं, ये भी मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है। इलेवन क्वेश्चन पूछा आपको एक ऐसे लिखना है माइग्रेशन ऑफ बर्ड, तो migration and fishes, migration of bird and fishes का भी मैंने आपको वीडियो डाला है, तो आप उसको देख सकते हैं कि किस तरीके से माइग्रेशन होता है। ना लास्ट क्वेश्चन पूछा write an essay on pituitary gland, तो पिट्यूटरी ग्लैंड काफ़ी बड़ा होता है, ऑफिस आप सभी को पता है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड में आपके सेवन हार्मोन सिक्रीट होते हैं एंटीरियर पोस्टीरियर पिट्यूटरी को मिलाकर। अगर इस क्वेश्चन को आप करते हैं तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। फिलहाल पेपर में आपका पेपर तो मुझे बहुत सही लगा और इसमें से एक ऐसा सिंगल चीज़ नहीं है बस पिट्यूटरी ग्लैंड को छोड़कर जो मैंने ना पढ़ाया हो। तो पिट्यूटरी ग्लैंड आपने अपने फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ा है, सॉरी सेकेंड सेमेस्टर में फिजियोलॉजी है, सेकेंड सेमेस्टर में आपने शायद पढ़ रखा है इसको, तो वहाँ से आप कर सकते हैं। लेकिन बाकी सारी चीज़ें मैंने आपकी कवर की हैं वन मतलब पॉइंट टू पॉइंट, तो आप चाहें तो वीडियोस को देख सकते हैं। अगेन बुक से पढ़िए, किसी भी चीज़ से करिए, लेकिन बस मेरा यही मोटिव है कि आप अच्छे से पढ़ाई करिए, ठीक है। मैंने अपने टाइपिंग वाला यहाँ भी लिख दिया, अच्छे से पढ़ाई करिए और अच्छे नंबर से पास होइए, मन लगाकर पढ़िए। चलिए तब तक के लिए बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you everyone.